Welcome back to our channel. This is Abhishek Joshi, cyber security expert in FORnSEC Solution. तो आज हम देखने वाले हैं VAPT के बारे में। तो VAPT का मतलब होता क्या है? तो बेसिकली VAPT का मतलब होता है vulnerability assessment and penetration testing. अब ये क्यों इम्पोर्टेंट है, ये क्या होता है, हम इस बारे में बात करने वाले हैं। तो पहले हम समझ लेते हैं कि penetration testing and vulnerability assessment को करने के लिए क्या डिफरेंट डिफरेंट टास्क होते हैं। ओके, तो यहाँ पे देखो, सिस्टम टेस्टिंग होती है, नेटवर्क टेस्टिंग होती है, वेबसाइट एप्लीकेशन टेस्टिंग होती है, एंड्रॉयड एप्लीकेशन टेस्टिंग होती है, एपीआई टेस्टिंग होती है एंड सोशल इंजीनियरिंग होती है। तो VAPT के अंदर ये सारे डिफरेंट डिफरेंट टास्क होते हैं टेस्टिंग करने के लिए। अब हमें पता है कि डे टू डे लाइफ में जो टेक्नोलॉजीज़ है वो डे बाय डे इंक्रीज़ होते जा रहे हैं। ओके, हर कोई आजकल के ज़माने में इंटरनेट जो है वो यूज़ कर रहा है। तो यहाँ पे क्या होता है, VAPT इसलिए इम्पॉर्टेंट है जो साइबर अटैक्स हो रहे हैं, ठीक है, जो साइबर अटैक्स होते हैं तो उनसे बचने के लिए हम लोग VAPT का इस्तेमाल करते हैं। अब उनसे बचने के लिए कैसे VAPT का इस्तेमाल करेंगे, तो पहले मैं इसके कुछ फेजेस के बारे में बता दूं। अब फॉर एग्ज़ाम्पल, एक ऑर्गेनाइजेशन को सिक्योर करने के लिए एक पेनिट्रेशन टेस्टर हायर करना पड़ता है। ओके, तो वो पेनिट्रेशन टेस्टर को ये सारी चीज़ों के बारे में नॉलेज होती है, जो ऑर्गेनाइजेशन के जितने भी एनवायरनमेंट होते हैं जो उसे टेस्ट करने हैं, तो उनकी पहले प्लानिंग होती है कि कैसे टेस्ट किया जाए, क्या टारगेट्स है उसके, देन उसको डिस्कवर करना पड़ता है, देन उसमें इंफॉर्मेशन गैदर करना पड़ता है, जिसे हम लोग कहते हैं फुट प्रिंटिंग या तो रेकॉन। ठीक है, तो फिर उसके बाद जो भी एनवायरनमेंट होता है, आपका सिस्टम हो गया, वेब एप्लीकेशन हो गया, एपीआई हो गया, उसके अंदर vulnerability analysis होती है, मतलब उसके अंदर वीकनेस फाइंड करते हैं। अब ये जो ब्लैक हैट हैकर होते हैं, मतलब जो ऐसे हैकर जो हमारे ऑर्गेनाइजेशन को हार्म करना चाहते हैं, तो वो यही सारी चीज़ें करते हैं कि अगर उन्हें कोई वीकनेस मिल जाए आपके ऑर्गेनाइजेशन को हार्म करने के लिए, तो वो ईज़िली उस वीकनेस को फाइंड करके आपके सिस्टम पे या आपका जो भी एनवायरनमेंट है उसमें वो एंटर कर सके। तो यहाँ पे एक पेनिट्रेशन टेस्टर जो होता है वो VAPT का परफॉर्म करता है, मतलब जितने भी एनवायरनमेंट हैं उसमें वो अपनी VAPT परफॉर्म करता है, पेन टेस्टिंग करता है सारे एनवायरनमेंट में, ताकि ऑर्गेनाइजेशन को सिक्योर रख सके। ठीक है, देन उसके बाद Vulnerability analysis होने के बाद जैसे ही वीकनेस मिलता है उसके एक्सप्लॉयटेशन होते हैं कि कैसे उस एनवायरनमेंट में एक्सेस किया जाए। देन उसके बाद आखिरी में रिपोर्ट राइटिंग होती है। ओके, तो अब ये इम्पोर्टेंट क्यों है? बेसिकली जैसे मैंने बताया था, ये जो साइबर क्रिमिनल्स होते हैं वो ऑर्गेनाइजेशन को हार्म करने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। ओके, किसी का डेटा ब्रीच करना या किसी के वेब एप्लीकेशन हैक कर लेना, किसी का सिस्टम हैक कर लेना, इनफैक्ट किसी का नेटवर्क क्रैक कर लेना, ठीक है। तो ये लोग डॉस अटैक भी परफॉर्म करते हैं आपके सिस्टम को, आपके नेटवर्क को, आपके वेबसाइट को शट डाउन करने के लिए। तो काफ़ी सारी वल्नरेबिलिटीज़ होती है सारे एनवायरनमेंट में, जो एक जो साइबर अटैक्स होते हैं, मतलब जो ब्लैक हैट हैकर्स होते हैं, उनको आपके ऑर्गेनाइजेशन को हार्म करने के लिए। अब वो डिपेंड करता है कि उसका इरादा क्या है। तो यहाँ पे अगर आपको ऑर्गेनाइजेशन को बचा के रखना है तो आपको ये सारी जो चीज़ें हैं, मतलब एक एक पेनिट्रेशन टेस्टर आपको हायर करना पड़ेगा ताकि आपका जो भी एनवायरनमेंट है उसे वो टेस्ट कर सके एंड उसे वो सिक्योर कर सके। तो यही होता है हमारा VAPT एंड इसके इम्पोर्टेंस। अगर आपको video पसंद आई हो तो like, share and subscribe कर देना। मिलते हैं हमारे अगले video पे।